Hello everyone, myself Chavda Deepika as a athletic coach, PG Vakharia School, Kalol, Gandhinagar district, Kinder Sports. Today topic is plyometric exercise at home. Let's start. Left leg up होगा तो लेफ्ट हैंड पीछे जाएगा, 90 डिग्री एंगल बनेगा। और इसी तरह हम राइट लेग अप करेंगे तो हमारा राइट हैंड पीछे जाएंगे, ठीक है। और वैसे ही हम दोनों हाथ से हमें पूरा का पूरा फोर्स लेके हम स्टेप अप करेंगे। दोनों हैंड्स क्रॉस नहीं होने चाहिए और शोल्डर से ज़्यादा अप भी नहीं करेंगे। और कंटिन्यू हम ऐसे अल्टरनेट स्टेप अप करेंगे, explosive step up. Plyometric basically एक जंप एक्सरसाइज का फॉर्म है जिसमें आप रिपीटेडली जंप करके और वापस लैंड करके वापस जंप करते हो। Land jump land and jump, उसे हम प्लायोमेट्रिक एक्सरसाइज कहते हैं। ये एक्सरसाइज का नाम है ब्लॉक शफल। सबसे पहले हम स्टैंडिंग पोजीशन में खड़े रहेंगे और लेफ्ट लेग हमारा अप होगा तभी हमारा राइट लेग नीचे जाएगा और राइट लेग अप होगा तो हमारा लेफ्ट लेग नीचे जाएगा। ऐसे ही हम कंटिन्यू जंप के साथ करेंगे साइड टू साइड, ठीक है। कोई भी मेन वर्क करने से पहले स्पेसिफिक वार्म अप करना it's very important, okay. Plyometric exercise जब भी स्टार्ट करें तब आपके पास तीन चीज़ें होनी ज़रूरी है, स्ट्रेंथ, फ्लेक्सिबिलिटी एंड बैलेंस। ये एक्सरसाइज एक रिस्की है बट जब भी स्टार्ट करें कोच के अंडर में ही स्टार्ट करें। बॉक्स जंप, बॉक्स जंप में हमें दोनों पैर से एक साथ ही जंप करना है और शोल्डर अकॉर्डिंग से हमें खड़े रहना है ताकि हम अच्छे से जंप कर सकें और हाथों का हम फोर्स लेके हमें जंप करना है। टो पे हम जंप करेंगे। ये एक्सरसाइज का प्रिंसिपल जो होता है वो आपकी मसल्स को रिलैक्सेशन और कॉन्ट्रैक्शन के साइकिल देती है। मसल्स एक्सटेंड होती है और उसके बाद रिपीटेड कॉन्ट्रैक्शन में जाती है जिसके कारण मसल्स की एफिशिएंसी बढ़ती है। अब हम ins and outs with squats. Jump किया, लेग ओपन, नी स्ट्रेट, जंप किया और स्क्वाट्स पोजीशन में आना है, ठीक है। ऐसे हम कंटिन्यू करेंगे। जंप किया, leg open and again jump किया, स्क्वाट्स पोजीशन में वापस आना है। ऐसे हम बार-बार करेंगे कंटिन्यूस।
ये एक्सरसाइज स्पेसिफिकली स्ट्रेंथ और स्पीड वाले स्पोर्ट्स में ज़्यादा लाभदायी है। ये एक्सरसाइज में राइट लेग आगे आएगा और उसके बाद लेफ़्ट लेग आगे आएगा और जो पीछे का लेग है वो भी 90 डिग्री बनेगा और आगे का लेग भी 90 डिग्री बनेगा। उसको हम स्प्लिट स्क्वाट्स जंप कहते हैं, जैसे कि लंजेस। ऐसे हम कंटिन्यू जंप के साथ करेंगे। बहुत सारी ऐसी गेम्स है जो प्लायोमेट्रिक एक्सरसाइज में आती है, जैसे कि sprints, athletics events, badminton, tennis, ऐसे बहुत ही सारी गेम्स है जिसमें प्लायोमेट्रिक एक्सरसाइज है। Jump for height, hands up, down and jump. ऐसे कंटिन्यू करना है। जंप करेंगे और डाउन, जंप करेंगे, डाउन। जब हम डाउन करते हैं तब हमारी दोनों पैर की जो नीज है वो टो के आगे नहीं जाएगी। अब हम करेंगे प्रेस चेक एनी इक्विपमेंट। इसको हम पकड़ के अपने हेड पे रखेंगे और उसके बाद हम दोनों पैर से हम जंप करेंगे, लेग ओपन एंड जंप के साथ लेग को इन करेंगे। ठीक है, ऐसे कंटिन्यू हमें करना है। जैसे जंप किया और लेग ओपन किया। Knees always straight. Forward hops. अभी जो हम करेंगे दोनों पैर से जंप करना है, ठीक है, बोथ लेग जंप। दोनों पैर से जंप करेंगे तब हमारे हाथ दोनों पीछे की ओर जाएंगे, फोर्स लेना है, उसके बाद जंप, और तब हमारे आगे का पैर का जो एंगल है वो 90 डिग्री एंगल रहेगा और उसके बाद हमारी बैक है वो एकदम से स्ट्रेट रहेगी, ठीक है, और जंप। बेनिफिट ये है कि प्लायोमेट्रिक एक्सरसाइज कर लेंगे तो आपकी मसल्स और बॉडी टोन अप होगी, ग्राउंड जाओगे, खेलोगे तब इंजरी होने का रिस्क कम होगा।